Hello guys, welcome back to the channel. तो आज के chicken की recipe हम बिना किसी तेल और बिना किसी घी के बनाएँगे, बहुत ही हेल्दी तरीके से। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो सबसे पहले मैंने chicken में यहाँ हरी कटी हुई मिर्च डाली है, फिर लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, प्याज, टमाटर, पुदीने के पत्ते मेरे पास सूखे हुए थे तो मैंने वही डाले हैं और थोड़े से कड़ी पत्ते भी डाल दिए हैं इसमें। अब इन सबको हम 10 से 15 मिनट रेस्ट करने देंगे ताकि ये अच्छे से मैरिनेट हो जाए। फिर एक कढ़ाई में हम थोड़ा सा खड़ा धनिया, जीरा और जितने भी खड़े मसाले होते हैं इन सबको ड्राई रोस्ट कर लेंगे और कूट लेंगे, पीसना नहीं है हमें। फिर हम पैन में chicken डाल देंगे, बिना किसी तेल के डालेंगे। अगर आपके पास नॉन स्टिक पैन है तो आप सारे chicken को इसमें डालकर थोड़ा मिक्स कर लें, फिर पानी डालें। लेकिन अगर आपके पास नॉन स्टिक पैन नहीं है तो फिर आप chicken डालकर तुरंत ही उसमें पानी डालें ताकि वो नीचे ना चिपके। फिर इसे अच्छे से हम नमक डालकर चला लेंगे जब तक कि इसका पानी ना सूख जाए। एक बार जब पानी सूख जाए तो फिर हम इसे चलाकर इसमें जो हमने मसाले ड्राई रोस्ट किए थे उसे कूट कर हम इसमें डाल देंगे। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है chicken में। फिर हम ऊपर से थोड़ी सी कसूरी मेथी मैश करके डालेंगे, फिर हम इसे चलाएंगे। अभी भूनते हुए मुझे 10 मिनट हो गए हैं तो अब मैं इसमें पानी डाल दूँगी। मैं थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करूँगी। आपको जिस जिस अकॉर्डिंग ग्रेवी चाहिए आप उतना पानी रखें। फिर ये रेडी है, आप इसे चावल और रोटी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। है ना ये बहुत ही healthy recipe. अगर मेरी recipe पसंद आए तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। Okay, bye bye.